Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का study iq में। तो जैसा कि आपने देखा इस video में कि Satyapal Malik जो कि former Governor रह चुके हैं Jammu and Kashmir के, और उन्होंने सवाल उठाया है और सीधे-सीधे एलिगेशन लगाया है प्रधानमंत्री मोदी और साथ-साथ इस video में, इस सनसनीखेज video और इंटरव्यू में उन्होंने सवाल उठाया है प्रधानमंत्री के साथ-साथ होम मिनिस्टर अमित शाह जी पे, राजनाथ सिंह जी पे और साथ ही साथ उन्होंने सवाल उठाया है Ajit Doval जी के ऊपर। तो क्या है ये मुद्दा, इसके बारे में बात करेंगे। इन्होंने क्लियरली बोला है कि इनको पुलवामा हमले के बाद, pulwama attack के बाद 2019 में कुछ नहीं बोलने दिया गया, इनको साइलेंस कर दिया गया। और ये क्लिप जो है
Let's talk about Pulwama. In a sense, it was the first big thing after the dissolution of the assembly that happened while you were governor.
Viral हो रही है। ये क्लिपिंग जो है ये आई है बेसिकली आपके, अगर आप देखें ट्विटर प्लेटफॉर्म पे कांग्रेस ने शेयर किया है, कांग्रेस पार्टी ने, और उसके साथ साथ ये बाकी लोग भी शेयर कर रहे हैं। और इसमें Satyapal Malik जी ने एक बहुत बड़ा एलिगेशन लगाया है अगेंस्ट प्राइम मिनिस्टर मोदी की पुलवामा हमले के बाद उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी को कॉल किया और उन्होंने बोला कि ये जो पुलवामा हमला है कहीं ना कहीं हमारा बिगेस्ट इंटेलिजेंस सिक्योरिटी फेलियर है जिसकी वजह से ये हुआ है। लेकिन उनका ये कहना है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने उन्हें साइलेंस कर दिया और उनको बोला कि इस बारे में आगे बात ना करें। तो इसके बारे में दोस्तों हम बात करते हैं कि ये हुआ क्या था। तो जैसा कि आप जानते हैं 2019 में जबरदस्त सीआरपीएफ के कॉन्वॉय के ऊपर पुलवामा में हमले हुए थे। उस समय प्रधानमंत्री Modi ji Jim Corbett National Park में थे, शूटिंग कर रहे थे। और इस इंटरव्यू में Satyapal Malik जी ने यह बोला है कि प्रधानमंत्री जी से जब उन्होंने इस बारे में बताया, एक तो वहां नेटवर्क नहीं आ रहा था, जब उन्होंने कॉल किया प्रधानमंत्री जी ने बाहर ढाबे के पास आके, तो उन्होंने उनसे पूछा कि क्या हुआ, वो कॉल कर रहे थे, तो इन्होंने बोला कि सर ये हमारी गलती की वजह से हुआ है। तो प्रधानमंत्री जी ने बोला कि तुम अभी चुप रहो, एंड उनको बोला गया कि वो इस बारे में कुछ भी बात ना करें। और ये इंटरव्यू जर्नलिस्ट करण थापर को जो है Satyapal Malik जी दे रहे हैं the wire के लिए। और उन्होंने ये भी बोला कि एक बड़ा और इन, जो है इंपॉर्टेंट एलिगेशन प्रधानमंत्री के ऊपर इन्होंने लगाया है, वो ये लगाया है कि प्रधानमंत्री जी लगते बड़े जो है सख्त हैं करप्शन को लेके, लेकिन एक्चुअली में इतने हैं नहीं और काफी ज्यादा इल इन्फॉर्म्ड भी हैं। ये भी सवाल ऐसा उन्होंने उठाया है। तो ऐसा क्यों है, इसके बारे में हम लोग और डिटेल में इस video में दोस्तों बात करने वाले हैं। खैर बहरहाल दोस्तों 2019 में बड़ा ही जबरदस्त और दुखदाई हमला हुआ था, हमारे बहुत सारे जवान शहीद हो गए थे। ये मिलिट्री कॉन्वॉय था सीआरपीएफ का जो श्रीनगर जा रहा था, उस पर एक 300 किलो से ज्यादा जो अगर आप देखें एक्सप्लोजिव से रिलेटेड एक गाड़ी आके घुस गई और उस पर सुसाइड बॉम्बिंग करी इस आतंकवादी ने, जिसका सीधे सीधे कनेक्शन अगर आप देखें पाकिस्तान से।
लिंक होता है। और उसके बाद आप देखेंगे भारत ने बालाकोट में एयर स्ट्राइक्स करी थी, अभिनंदन जी ने उसको लीड किया था अपने जो बाइसन प्लेन है। और ये जो अवंतीपुरा के पास आप देखेंगे जो श्रीनगर हाईवे है, जो आप देखेंगे जो जाता है, इसमें श्रीनगर कन्याकुमारी हाईवे पे ये हमला हुआ था चौदह फरवरी 2019 को, जिसके बाद भारत ने जवाबी कार्रवाई में कई सारे जो टेररिस्ट लॉन्च पैड हैं उस पर हमला करके उनको नेस्ता नाबूद और तबाह कर दिया था। लेकिन अब इस इंटरव्यू के बाद कहीं ना कहीं सवाल ये उठ रहा है दोस्तों कि ये बोल रहे हैं Satyapal Malik कि ये भारत की इंटेलिजेंस कम्युनिटी का सबसे बड़ा फेलियर था। ये जो 2019 में पुलवामा में जो हमला हुआ जिसमें हमारे 40 सीआरपीएफ के जवान शहीद हो गए, ये बीजेपी एक इलेक्शन इशू बनाना चाहती थी। इनफैक्ट उनका ये कहना है कि सीआरपीएफ ने एक एयरक्राफ्ट की बात करी थी ताकि ये जो अपने ट्रूप्स हैं उनको वो ले जा सके, क्योंकि इतना बड़ा कॉन्वॉय जो है कभी भी रोड से नहीं जाता है। उन्होंने होम मिनिस्ट्री से रिक्वेस्ट भी करी, लेकिन होम मिनिस्ट्री ने इसको देने से मना कर दिया। उन्हें सिर्फ पांच एयरक्राफ्ट चाहिए थे, लेकिन उनको एयरक्राफ्ट नहीं दिया गया। Satyapal Malik जी ये बोल रहे हैं कि एयरक्राफ्ट देने के लिए उन्होंने रिक्वेस्ट भी करी थी, होम मिनिस्टर साहब को फोन भी किया था, लेकिन उसके बाद अगर आप देखें ना देने के कारण ये जो हमला हुआ उसकी वजह से हमारे 40 जवान शहीद हो गए। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, उस दिन प्रधानमंत्री Modi Jim Corbett national park में शूटिंग कर रहे थे, जो आपको पता है मैन वर्सेस वाइल्ड का एक शो आया था। तो दोस्तों इसके बारे में और बात करेंगे। 22 अप्रैल से सुबह 8 बजे हमारा एक प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच आप लोगों के लिए लॉन्च हो रहा है, जिसमें हम लोग प्रीलिम्स से लेकर आपके इंटरव्यू तक मेंस की भी तैयारी करवाएंगे, जिसमें वो मेंस का जो प्रोग्राम है वो दिल्ली में रेजिडेंशियल प्रोग्राम होगा, उसमें सारे सब्जेक्ट्स ऐसे शेड्यूल वाइज कवर किए जाएंगे। तो आप सभी लोगों के लिए कोर्स बनाया दोस्तों, तो ज्वाइन करने के लिए आपको वेबसाइट पे जाना है और जैसे ही आपसे डिस्काउंट कोड पूछा जाएगा, आप डीप लाइफ जैसे ही डालेंगे आपको इंस्टेंटली वो डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके साथ साथ आप चाहें तो कॉम्बो में भी दोस्तों आपको ऑप्शनल कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहें वो सारे अवेलेबल हैं at the study I Q platform. तो दोस्तों बात करते हैं कि अभी तक तो प्रधानमंत्री जी पे सवाल उठा था, लेकिन अगला जो सनसनीखेज इन्होंने स्टेटमेंट दिया वो सीधे सीधे हमारे national security adviser Ajit Doval ji को है, क्योंकि इनका कहना है कि Ajit Doval जी इनके बैचमेट हैं और कुछ भी खुल के बात कर लेते हैं उनसे। तो Ajit Doval जी ने भी इनका कहना है, बोला कि ये सब मत बोलिए, आप चुप रहिए, और मुझे लग गया था कि अब ये सारा ओनस जो है पाकिस्तान की तरफ जाने वाला है, तो इसलिए चुप रहिए, ऐसा उन्होंने बोला है Satyapal Malik ने कि उनको Ajit Doval जी ने बोला। और Satyapal Malik का यह भी कहना है कि गवर्नर रहते हुए उन्हें सारी सिचुएशन वहां की पता थी और ये भी वो जानते थे कि कोई भी रोड ब्लॉक नहीं की, की गई थी। जब भी इतना बड़ा कॉन्वॉय जाता है तो रोड को ब्लॉक किया जाता है, और उन्होंने सीधे सीधे इसके लिए होम मिनिस्ट्री को उस समय जो है ब्लेम किया है for this attack and intelligence agencies के फेलियर को उन्होंने हाईलाइट किया है। एक और चीज बड़ी इंटरेस्टिंग यहां निकल के आई दोस्तों इस इंटरव्यू में। इन्होंने बताया जब आर्टिकल 370 हटाना था तो जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि आर्टिकल 370 को हटाने के लिए वहां की असेंबली का अप्रूवल जरूरी है, बट क्योंकि असेंबली वहां पे नहीं थी तो गवर्नर के पास पावर आ जाती है। तो ये बताते हैं कोट एंड कोट कि कैसे इन्हें अमित शाह जी ने कॉल किया था और उन्होंने बोला कि एक मैं सीक्रेट लेटर तुम्हें भेज रहा हूं और उसको कमेटी से पास करा के एक दिन के अंदर मुझे 11 बजे तक भेज देना।
और इन्होंने उस समय कंसल्ट किया अपने चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी से, उन्होंने बताया कि सिचुएशन खराब हो सकती है इस वजह से, लेकिन उन्होंने बोला कि भाई ये सेंटर चाहती थी कि ये करना है तो करना है, तो इसलिए उन्होंने ऐसा करा। तो आर्टिकल 370 के रिमूवल के बारे में भी इस इंटरव्यू में उन्होंने हाईलाइट किया है। बट सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा जो आप देखें एलिगेशन है प्रधानमंत्री के ऊपर, वो ये है कि बोलते हैं कि प्रधानमंत्री जी इल इन्फॉर्म्ड हैं। अपने कश्मीर के दौरे में 2018 में जब वो आए थे, उन्होंने 4 साल आप देखें अगर उन्होंने स्पेंड किए हुए Satyapal Malik जी, वो जी का कहना है कि उनको लगता है प्रधानमंत्री जी को इतना आइडिया नहीं है। उन्होंने इनफैक्ट जो एलिगेशन है करप्शन के उसके ऊपर भी सवाल उठाया था, इंश्योरेंस को लेके एक कंपनी थी आरएसएस के लीडर के बारे में, जिसके बाद उनके ऊपर खुद एक केस हो गया। और वो ये भी कहते हैं कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है I can safely say that the PM does not hate corruption very much, वो बस लगता ही है, बट एक्चुअली में ऐसा है नहीं। तो जैसा कि आप जानते हैं फिर Satyapal Malik जी को हटा दिया गया, उनको ट्रांसफर कर दिया गया from Goa, then he was a governor there, Meghalaya में भी रह चुके हैं। तो ये चीजें उन्होंने इस इंटरव्यू में हाईलाइट करी हैं। और last but not the least उन्होंने ये भी बोला कि भाई उनकी जान का उनको एक खतरा है, क्योंकि उन्होंने जेड प्लस सिक्योरिटी का रिकमेंडेशन मांगा था, लेकिन अभी तक उनको कोई सिर्फ एक कांस्टेबल प्रोटेक्ट करता है। उनका एक उन्होंने हंसी में ये बोल दिया कि सरकार शायद चाहती है कि कोई साला मार दे इसको जाके, मतलब ऐसे शब्द भी उन्होंने यूज किए हैं। उन्होंने बोला कि इतने सेंसिटिव टाइम के बावजूद उन्हें जो है पाकिस्तान से थ्रेट है, लेकिन इसके लिए भी सरकार ने उन्हें सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड करी। और लास्ट में उन्होंने अडानी रिपोर्ट के बारे में बताया कि ये एक बहुत बड़ा इशू हो सकता है, सरकार शायद इसको छुपाने की कोशिश कर रही है, अगर ये ऑपोजिशन इसको लेके यूनाइट हो जाए तो उनका कहना है कि 2024 के इलेक्शन में शायद बीजेपी नहीं जीत पाएगी। बट उन्होंने बोला कि प्रधानमंत्री जी ने इस पे एक सिंगल वर्ड भी नहीं बोला है डिफेंस में इन पार्लियामेंट, बट ये उनका अकिलीस हील भी साबित हो सकता है। तो दोस्तों इस सनसनीखेज खेज अगर आप देखें वीडियो इंटरव्यू के बाद काफी हलचल मची हुई है। अब आगे देखेंगे सरकार का इसमें क्या जवाब होगा, बट इससे रिलेटेड एक सवाल है कि jammu kashmir में छोटा काशी किसको बोला जाता है, आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में। उसी तरीके से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं ईपीएफओ के बैच और बाकी जैसे प्रोग्राम study iq की मैंने आपको बताया। उसके अलावा मेरे साथ मेरे जो टेलीग्राम चैनल है, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं ताकि हम लोग कनेक्टेड रहें। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till next time, thank you so much and जय हिंद।
study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।